अगर आप पैट्रोलं पम्प खोलने की सोच रहे हैं तो सरकारी तेल कंपणी हिंदुस्तान पैट्रोलियम कॉप्रेशन लिमिटेट। हपीशी ल, इंडियन ऊल्ल कॉपरेशन, IOC, और भारत पैट्रोलियम कॉपरेशन लिमिटेट, बीपीशी ल आपको मौका दे रही है राजियों और केंगर शासित प्रदेशों में विभिन स्थानों पर रिटेल आउटलेट बीलरों के लिए आवेदन मंगाए हैं। ऐसे में आपके पास भी डीलर्शिप लेकर लाखों में कमाई करने का मौका है। इन राजियों में खुलिंगे नए पैट्रोल पंप हर्याना, दिल्ली, अरुनाचल प्रदेश, असंग, केरल, मनिपुर, निगाले, नागालेंड, ओडिसा, पुदुचेरी, पंजाब, सिक्किम, त्रिपुरा, पश्चिम, बंगाल, आंध्र प्रदेश, दमन और दीव, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, जम्नु एंड, कश्मीर, करनाटिक, महाराष्ट्रा में नए पैट्रोल पंप खुलेंगे। ऐसे करें आवेदन रुटेल आउटलेट डीलर बनने के लिए आपको www.petrol.delechain.in website पर जाकर आवदेन करना होगा। आवेदन शुर्ट के ओन- दिसम्बर 2018 तक रुटेल आउटलेट डीलरशिप के लिए अपलाई कर सकते हैं। ओन-लाइन आवेदन पत जमा करनी की अंतिन्तिती के कट-off के तुरंत बाद समाप्त कर दी जाएगी। कौन खोल सकता है पैट्रोल पंप पैट्रोल पंप मालिक बनने के लिए आपका भारत या नागरिक होना जरूरी है। साथ ही आपकी उम्रेटीस सेकंड साथ वर्ष के बीच होनी चाहिए और कम से कम दस्वीन तक की एजुकेशन पूरी होनी चाहिए। कैसे खोलता है पैट्रोल पंप तेल कंपनिया अपनी जरूरत के हिसाब से पैट्रोल पंप खोलती हैं। जिस भी एरिया में कमपनी को पैट्रोल पंप खोलना होता है, वहां का विग्यापन अकपार में जारी किया जाता है। इसमें सभी नियम शर्तों का उलेक होता है। इन नियमों को पूरा करने वाला कोई भी व्यक्ति संबंधित कमपनी की वेबसाइट पर डीलेशिप के लिए ओनलाइन अपलाई कर सकता है। इसके बाद कमपनी के अधिकारी निरीक्षम करते हैं। पैट्रोलियम मंत्राले पैट्रोल पंप खोलने पर पाबंदी लगा सकता है। इतने मीटर जमीन जरूरी पैट्रोल पंप खोलने के लिए सबसे पहनी जरूरत जमीन की होती है। स्टेट या निशनल हाईवेपर कम से कम 1200 सेकंड 1600 वर मीटर जमीन होना चाहिए। वहीं शेहरी क्षित्र में पैट्रोल पंप खोल रहे हैं तो कम से कम 800 वर मीटर जगह होना जरूरी है. यदि खुद के नाम पर जमीन नहीं है तो लीज पर भी जमीन ली जा सकती है. इसके कागजात कमपनी को दिखाना होंगे. परिवार के किसी सदस्य के नाम पर भी जमीन है तब भी पैट्रोल पंप की डीलेशिप के लिए अपलाई किया जा सकता है. एग्रिकल्चर लेंड है तो उसका कनवर्जन करवाना होता है. प्रॉपर्टी के नक्षे सहित जमीन से जुड़े सभी कागजात एनुसी कमपनी अधिकारी मिरीक्शन के दोरान देखते हैं. सरक लाइंड में पैट्रोल पंप आविंद करता के पास फंड की जरूरत को समाप्त कर दिया गया है. इसके अलावा जमीन के मालिकाना हग को लेकर नियमों में छूट भी गई है. अब तक शेहरी इलाकों में पैट्रोल पंप के लिए 25 लाख रूपिय का बैंक डिपॉजिट ब्रामीन क्षेतर में पैट्रोल पंप खोलने के लिए 12 लाख रूपिय का डिपॉजिट होना जरूरी था.